हेलो बच्चों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत अभिनंदन हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे Rajasthan PTT two years and four years के बारे में। उसकी कॉलेज अलॉटमेंट लिस्ट जारी हो चुकी है और जिन जिन बच्चों ने काउंसलिंग करवाई है पाँच हज़ार रुपये फीस देकर के जिन्होंने कॉलेज फील करी है उनकी कॉलेज अलाउट हो चुकी है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अब हम बात करेंगे आपको कॉलेज अलॉटमेंट हो चुका है उसको आपको किस प्रकार से चेक करना है। आपने किसी भी ब्राउज़र में जाना है, ठीक है, जैसे क्रोम ब्राउज़र हो सकता है, गूगल ब्राउज़र, जो भी आप चूज़ करते हैं उसमें आपको जाना है और वहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च करना है PTET 2023। दोस्तों क्या करना है, PTET 2023 इस प्रकार सर्च करना है, PTET 2023। पहली लिंक आएगी आपको, ठीक है, गुरु गोविंद जनजाति विश्वविद्यालय को, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। वहाँ पे आपको जो फोर ईयर वाले वो फोर ईयर पे और जो टू ईयर वाले उसको टू ईयर पे क्लिक करना है और वहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा उसके अंदर कि कॉलेज अलॉटमेंट लिस्ट के बारे में, तो वहाँ पर आपको या ऐसा मिल सकता है कि कॉलेज अलॉटमेंट लेटर, तो उसके ऊपर आपको करना है क्लिक। जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करेंगे ना तो आपके सामने जो आपको कॉलेज अलाउट हुई है वो वहाँ पर आपको विवरण बता दिया जाएगा। अगर आपको कॉलेज अलाउट नहीं हुई है तो भी आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। इस वीडियो में हम बात क्या करेंगे, सबसे पहला आपका जो क्वेश्चन है कि इसकी कट ऑफ है वो, यानी कॉलेज अलाउट हो चुकी है तो इनकी जो कट ऑफ है वो क्या आ रही है। पहला क्वेश्चन है कट ऑफ के बारे में, किसके बारे में दोस्तों, कट ऑफ के बारे में है दोस्तों, है ना। कट ऑफ के बारे में कई क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन मैं आपको कंप्लीट इसमें बताने वाला हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद में पीटीटी से संबंधित आपका किसी भी प्रकार का कोई डाउट नहीं रहता है। अगर आपका कोई डाउट रहता है तो हमें कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखना है, उसके बाद में आपको कमेंट करना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि इसमें कट ऑफ है, जो कॉलेज अलाउट हो चुकी है इसकी कट ऑफ क्या आ रही है। दूसरी बात है, आपको मनपसंद कॉलेज नहीं मिला है, क्या मन नहीं मिला दोस्तों, और ये पसंदीदा जो आपने कॉलेज भरा है उसमें से अगर बात करें तो आपको जो कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिनको मनपसंद कॉलेज नहीं मिला है, ठीक है। मनपसंद का मतलब यह होता है कि कुछ घर से दूर मिल जाता है तो ठीक है, दो तो ये मतलब मनपसंद कॉलेज नहीं हो सकता है, ठीक है। दू, दूसरा क्वेश्चन ये, तीसरा क्वेश्चन है कि मनपसंद कॉलेज नहीं मिला है तो कॉलेज को चेंज किस प्रकार करवाना चाहिए, ठीक है। अगर आपका कहीं दूर जो आपको घर से दूर कॉलेज मिल गए हैं तो उसको चे, आपको चेंज किस प्रकार करवाना चाहिए, कब तक आप चेंज करवा सकते हैं, कब स्टार्ट होगा चेंज करने की पूरी प्रक्रिया हम बताएंगे। साथ ही साथ एक और क्वेश्चन है कि इसमें रिपोर्टिंग क्या आवश्यक है, यानी कि रिपोर्टिंग क्या मतलब होता है कि जैसे आपको कॉलेज अलाउट हो चुका है, बाईस हज़ार रुपये की फीस जमा करवानी है, उसके बाद में आपको कॉलेज में रिपोर्टिंग के लिए जाना होगा। तो रिपोर्टिंग क्या चीज़ होती है, अप्रूव्ड मोमेंट क्या होता है, कॉलेज अगर आपको नहीं मिला है तो भी इस वीडियो में हम बात करेंगे, यानी किस प्रकार आपको वो अगली जो आपका स्टेप है, जो आपका स्टेप होता है ना, कॉलेज अगर आपको नहीं मिला है तो आपको अगली इसी में आपको कौन सा स्टेप वो चूज़ करना है ताकि आपको वो नेक्स्ट वेटिंग लिस्ट में आपका वो आ सकता है। तीसरा क्वेश्चन यह है कि वेटिंग लिस्ट कब तक आएगी, क्या दोबारा आप पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस देनी होगी या नहीं देनी होगी, तो कंप्लीट हम जानकारी आपको देने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि कट ऑफ क्या आ रही है। तो जैसे कि आप सभी को पता है, राजस्थान पीटीटी टू इयर्स और फोर इयर्स और बीएसटीसी इसके संबंधित में किसी भी प्रकार की ऑफिशियल कट ऑफ कभी भी अभी तक जारी है वो नहीं हुई है। यानी कि अभी तक जितने भी राजस्थान में पीटीटी और और बीएसटीसी के जो एग्ज़ाम हुए हैं उसकी कॉलेज अलॉटमेंट से संबंधित किसी भी प्रकार का किसी भी प्रकार कोई कॉलेज है वो कट ऑफ है वो जारी नहीं करता है कि इतने नंबर वालों को हमने कॉलेज दिया है। वो केवल ऑफिशियल रहती है, वो कि केवल और केवल विभाग को जो सेंड की जाती है, बाकी किसी भी प्रकार की वो सार्वजनिक नहीं की जाती है। तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कि इसमें कॉलेज जो अलॉटमेंट होता है उससे संबंधित किसी भी प्रकार का कोई कट ऑफ नहीं रहता है। लेकिन इस बार आशा है कि पीटीटी टू ईयर्स और फोर ईयर्स की जो कट ऑफ है वो काफ़ी कम रही है, ठीक है। अगर बात करें तो एक बच्चे का मेरे पास मैसेज भी आया है, उन्होंने कहा है कि मेरे जो कट ऑफ जो रही है उनके जो नंबर थे, ठीक है, वो ऐसी कैटेगरी से था जिनके लगभग दो सौ अट्ठानवे नंबर थे, उनको जयपुर में कॉलेज मिल गई है। होम डिस्ट्रिक्ट तो उनको नहीं मिला है, लेकिन जयपुर में उनको कॉलेज मिल गई है, वो दौसा से है और उनको जयपुर में कॉलेज मिल चुकी है। दो सौ अंठानवे टू ईयर्स और आर्ट्स से संबंधित है वो, ठीक है, ऐसी कैटेगरी से। तो कट ऑफ से संबंधित किसी भी प्रकार का, यानी सभी कॉलेज की अलग अलग कट ऑफ रहती है, ऐसा नहीं है कि सभी कॉलेज की एक सी कट ऑफ रहती है, ऐसा नहीं होता है। पहला क्वेश्चन आपका कट ऑफ से संबंधित आपका पूर्ण हो चुका है। दूसरा क्वेश्चन है कि मनपसंद कॉलेज नहीं मिली, यानी आप सभी को पता है कॉलेज अलाउट हो चुकी है, तो इसमें से कुछ ऐसे भी स्टूडेंट होंगे, लगभग अगर बात करें तो 99% ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको मनपसंद कॉलेज नहीं मिली है। यानी कि अगर बात करें, जैसे मनपसंद का मतलब ये हो सकता है कि आप जिस ज़िले से बिलोंग करते हैं उस ज़िले में आपने कॉलेज भरी थी लेकिन वो आपको कॉलेज नहीं मिली है। दूसरा ये है कि आपको किसी दूसरे ज़िले में कॉलेज मिल गई है, या आप अपने स्वयं के ज़िले में आपको कॉलेज मिली है, लेकिन अगर बात करें कुछ ऐसी भी कॉलेज हैं जो आपको बहुत दूर कॉलेज मिली है, तो उसको आप वो मतलब आप कह सकते हैं कि मनपसंद कॉलेज नहीं मिली है। अब देखो, मनपसंद अगर आपको कॉलेज नहीं मिली है तो आपको क्या करना चाहिए, तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आपको मनपसंद कॉलेज नहीं मिली है, एक बार अगर आपको कॉलेज अलाउट हो चुकी है तो उसको आप चेंज भी करवा सकते हैं। उसको चेंज कराने की जो प्रक्रिया होती है वो देखिए, सबसे पहला स्टेप इनका ये होता है कि जो आपको कॉलेज मिल गई है ना, एक बार आपको क्या करना है, ई मित्र पे जाना है, बाईस हज़ार रुपये की जो फीस भरनी है, आपको पता ही है बाईस हज़ार रुपये की जो फीस भरने की जो डेट है वो अट्ठाईस जुलाई से लेकर के दो अगस्त के मध्य आप है वो अपनी बाईस हज़ार रुपये की फीस ई मित्र के माध्यम से भरवा सकते हैं, ठीक है। बाईस हज़ार रुपये ई मित्र के माध्यम से आप उसको भरवा सकते हैं। और वहाँ पर भरवाने के बाद में आपको एक स्लिप देगा, ठीक है, जो उसका प्रिंट आउट होता है, जैसे आपने पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस भरी उसी प्रकार का आपको पास एक है वो बाईस हज़ार रुपये की अलॉटमेंट आएगा, ठीक है, तो वो आपको निकाल लेना है, वो ई मित्र वाला आपको दे देगा, ठीक है, वो आपको लेके जाना है, ठीक है, वो मतलब बाईस हज़ार रुपये की आपने फ़ीस जमा करवा दी। अब देखो फ़ीस जमा करवाने के बाद में अगर बात करें तो आपको जाना, जो आपको कॉलेज अलाउट हो चुका है उस कॉलेज में आपको जाना है रिपोर्टिंग के लिए। अगर आप जो आपको कॉलेज एक बार अलाउट हो चुका है उसमें अगर आप कॉलेज चेंज करवाना चाहते हैं, अगर नहीं भी करवाना चाहते हैं तो भी आप दोनों स्टूडेंट को है वो उसमें जाना, यानी एक ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनको कॉलेज चेंज करवाना है और एक कुछ ऐसे भी स्टूडेंट होते हैं जिनको कॉलेज है वो चेंज नहीं करवाना, जो मिला है वही उसके लिए बेहतर है।
तो उन दोनों के लिए, दोनों स्टूडेंट को है वो जाना होगा। जो आपको पहले कॉलेज अलाउट हो चुका उसमें आपको जाना है ऑफलाइन रिपोर्टिंग के लिए। और रिपोर्टिंग के लिए आप उसमें क्या होता है कि आपको कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह वहाँ पर वेरिफिकेशन होता है, तो उनके लिए वो आपको लेकर के जाना है। जो और वो उसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट है उसके लिए मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी गई है, वीडियो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में जो आपको लिंक देख रही है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और वो सभी आपको सोलह कागजात आज ही तैयार कर लेना है। अगर आपने अभी तक तैयार नहीं किए हैं तो फिर आपको पता ही है दस पंद्रह दिन में आप अगर नहीं करते हैं रिपोर्टिंग तो आपका जो एडमिशन है वो कैंसिल हो सकता है, ठीक है। और जो आपने बाईस हज़ार रुपये और जो पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस भरी है, टोटल सत्ताईस हज़ार रुपये, वो भी आपकी वापस उसमें से एक भी आपको रुपये वो वापस नहीं मिलेगा, ये आपको ध्यान में रखना है। तो इसके लिए जो आपको एक बार कॉलेज अलाउट हो चुका है उसमें आपको जाना ऑफलाइन रिपोर्टिंग के लिए। और रिपोर्टिंग में कौन कौन से डॉक्यूमेंट है उसके लिए डिस्क्रिप्शन में और यहाँ पर जो आई बटन में आपको लिंक दी गई है उसके ऊपर आप क्लिक करके एक बार उस वीडियो को पूरा देख लेना है। और अगर आपका कोई आ, सवाल वगैरह हो, क्वेश्चन क्वेरीज वगैरह, तो हमें कमेंट कर देना, हम आपको बेझिझक जल्द से जल्द आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो ये आपका इसमें प्रोसेस होता है, यानी कि जो आपको एक बार कॉलेज अलाउट हो चुका है उसमें आपको जाना है और ये डॉक्यूमेंट सभी आपको लेकर के जाना है और वहाँ पर जाने के बाद में वो वेरिफिकेशन वगैरह जो होता है नॉर्मल वो आपको करवा देना है। और उसके बाद में अगर बात करें तो आ, अपने स्वयं के मोबाइल से भी आप कर सकते हैं या ई मित्र के माध्यम से भी आपको उसका जो आप अप्रूव्ड मूवमेंट करवा सकते हैं, ठीक है। जैसे ही आप काउंसलिंग करवा दें, सॉरी वहाँ पर अगर आप जो वेरिफिकेशन करवा देते हैं, रिपोर्टिंग वगैरह जिसको कॉलेज में कहते हैं, तो वो रिपोर्टिंग करवाने के बाद में जैसे ही आप गूगल के ऊपर सर्च करेंगे PTET2023, अपनी जो काउंसलिंग आईडी वगैरह वहाँ पर आप लॉगिन होने के बाद में उसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा अप्रूव्ड मूवमेंट। जैसे यार अप्रूव्ड मूवमेंट के ऊपर आप जो करेंगे क्लिक तो वहाँ पर आप अपनी कोई भी कॉलेज है वो चेंज कर सकते हैं अप्रूव्ड मूवमेंट्स में करने के बाद में, ठीक है। तो और वो अप्रूव्ड मूवमेंट का रिजल्ट कब आएगा, यानी उसमें जो अप्रूव्ड मूवमेंट में जो आपकी कॉलेज अलाउट होती है उसका कब तक आएगा वो हम आपको आगे बताएंगे, ठीक है। मनपसंद कॉलेज नहीं मिली है तो हम ये मैंने बता दिया है। अब हम बात करते हैं क्या रिपोर्टिंग सभी के लिए आवश्यक है। बिल्कुल, जिनको कॉलेज अलाउट हो चुका है एक बार उन सभी स्टूडेंट को ये सभी सोलह कागजात जो इनके डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी गई है वीडियो की, वो आप एक बार देख लेना, वो डॉक्यूमेंट आप तैयार कर लेना, ठीक है। और वो सभी डॉक्यूमेंट आपको जो कॉलेज अलाउट हो चुका है उसमें आपको लेकर के जाना है और लेकर जाने के बाद में आपको वहाँ पर है वो आ, मतलब कि आप जमा करवा देना, वो वहाँ पर आपको रिपोर्टिंग हो जाएगी। अगर आप रिपोर्टिंग नहीं करते हैं तो उसमें साफ साफ लिखा हुआ इसके नोटिफिकेशन में, पीटीटी नोटिफिकेशन में, कि अगर कोई भी स्टूडेंट रिपोर्टिंग के अभाव में रहता है, यानी कि रिपोर्टिंग वो समय पर नहीं करता है, तो उसके लिए वो विद्यार्थी स्वयं जिम्मेदार होगा जिसने पाँच हज़ार रुपये और बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस करीब भरी है और उसका एक भी रुपया वापस है वो नहीं किया जाएगा। ये साफ साफ है वो लिखा हुआ है। उसके बाद में दोस्तों बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस है वो कब तक भरनी है, यानी जैसे ही आपको कॉलेज आज सत्ताईस तारीख को अलाउट हो चुका है तो अट्ठाईस तारीख से लेकर के दो अगस्त के मध्य, कब तक दोस्तों, अट्ठाईस जुलाई से लेकर के आप दो अगस्त तक आप वो बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस है वो जमा करवा सकते हैं ई मित्र के माध्यम से।
जो स्टूडेंट अप्रूव्ड मूवमेंट करवाना चाहता है, अप्रूव्ड मूवमेंट का मतलब होता है कॉलेज को चेंज किया जाता है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि ऊपर से नीचे की तरफ, तो उसमें क्या होता है कि दोस्तों आपको जो कॉलेज है वो आप चेंज करवा सकते हैं। जैसे कि वो मैंने बता रखा है अप्रूव्ड मूवमेंट्स किस प्रकार होता है, उसकी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी गई है, यानी उसमें आपको मिलेगा कि अप्रूव्ड मूवमेंट किस प्रकार होता है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई वहाँ पर, वो भी आप वीडियो एक बार देख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका प्रोसेस रहने वाला है, यानी कि आपकी जो बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस है वो आपको समय पर भरना है। यानी कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनको अप्रूव्ड मूवमेंट करवाना है, जिनको अप्रूव्ड मूवमेंट करवाना है, जिनको हर हाल में नई कॉलेज उनको प्राप्त करनी है, लेनी है, तो उनको तो दोस्तों क्या करना है, जल्द से जल्द, यानी दो तारीख से पहले पहले अगर बात करें तो ये कह सकते हैं कि आज हो चुकी है सत्ताईस, तो अट्ठाईस तारीख से लेकर के तीस तारीख तक दो से तीन दिनों के मध्य मध्य जल्द से जल्द है वो आप उसमें फीस अपनी भर सकते हैं। और फीस बाईस हज़ार रुपये की भरने के बाद में जल्द से जल्द आप है वो कॉलेज में आप जाइए, जो आपको अलाउट हो चुका कॉलेज उसमें आपको जाना है, रिपोर्टिंग करनी है, और रिपोर्टिंग करने के तुरंत बाद आप अप्रूव्ड मूवमेंट अप्लाई कर देना, ताकि आपको जल्द से जल्द जो बच्चा जितना जल्दी अप्रूव्ड मूवमेंट करवाएगा उनको बहुत ही जितनी जल्दी है वो और बहुत ही ज़्यादा उसको चांसेस होते हैं कि 99% चांस होता है कि उनको कॉलेज है वो अलाउट हो जाएगा अलग से। अगला, ठीक है, अब हम बात करते हैं डोनेशन और रेगुलर के बारे में। कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनको एक बार कॉलेज अलाउट हो जाता है और उनको डोनेशन से संबंधित कुछ प्रॉब्लम वगैरह ले रहती है। डोनेशन का मतलब वैसे दान होता है, लेकिन कॉलेज वाले कुछ ऐसे भी होते हैं, टीचर्स या कॉलेज वगैरह होती हैं जो बच्चों को डोनेशन पे रखते हैं, या डोनेशन का मतलब होता है कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कॉलेज नहीं आ, आ सकते हैं, तो उनके लिए पैसों के वो अलग से लेते हैं, तो वो उससे संबंधित मैं आपको अलग से बताऊंगा। लेकिन ये गैर कानूनी होता है कि कॉलेज वाले पैसा ले ये अलग से डोनेशन नाम से, वो गैर कानूनी होता है, तो इसमें आप थोड़ा बच के रह सकते हैं, ठीक है। अगला दोस्तों बात है कि जैसे आपको आप अप्रूव्ड मूवमेंट करवाते हैं, तो अप्रूव्ड मूवमेंट में आपको अगर माना कि अप्रूव्ड मूवमेंट आप करवाते हैं और आपको कॉलेज जो एक बार मिल चुका है वो कॉलेज मिल गया है, लेकिन बाद दोबारा अप्रूव्ड मूवमेंट आप जो एक बार करवाते हैं तो उसमें कॉलेज अगर आपको अलाउड नहीं होता है किसी कारण, तो वहाँ पर जो आपको पहले कॉलेज मिला था उसका क्या होगा। तो जो आपको पहले कॉलेज एक बार मिल चुका है वहाँ पर एक आपकी सीट तो पक्की है हंड्रेड एंड वन परसेंट, वो आपकी सीट कहीं नहीं जाएगी जब तक आपको अप्रूव्ड मूवमेंट में कॉलेज नहीं मिलेगा। अगर आपको अप्रूव्ड मूवमेंट में कॉलेज मिल जाएगा तो जो आपको पहले कॉलेज मिल चुका है उसकी सीट एक खाली हो जाएगी और जो आपको नया कॉलेज मिला है वहाँ पर आपकी एक सीट है वो पक्की हो जाएगी। अगर आपको अप्रूव्ड मूवमेंट में कॉलेज नहीं मिलता है तो जो आपकी पहली जो सीट थी वो आपकी सीट तो हंड्रेड एंड वन परसेंट वो तो वो वहीं की वहीं रहेगी, ठीक है, वहाँ पर आपकी घबराने की आपको आवश्यकता नहीं है। दूसरी बात है कि कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको कॉलेज अलाउड नहीं हुआ है, तो उसके बारे में मैं क्या बताऊं, ठीक है। उसके बारे में दोस्तों अगर बात करूं तो उसके बारे में हम ये कह सकते हैं तो उनको घबराने की आवश्यकता नहीं है। सीटें बहुत ही जो ज़्यादा इसमें इस बार खाली रखी गई हैं, तो आपको क्या करना है, आपको जो आपने पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस जमा करवा दी है, कोई बात नहीं, करवा दी तो चलेगा, कोई बात नहीं। और अब क्या होगा, इसकी कुछ एक अलग और डेट इनकी जारी होगी कि जो आपको कॉलेज चॉइस बनना होगा, जो आपने पहले कॉलेज भरी है उसको छोड़ करके आप या उनको भी पुनः आप उसमें कुछ और नई कॉलेज ऐड कर सकते हैं, तो वो आप दोबारा उनकी डेट जारी होगी, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो वो आपको दोबारा कॉलेज फील फीस फील करनी होगी, लेकिन पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस है आपको दोबारा है वो नहीं भरना होगा, ये हमें आपको बताता हूँ, ठीक है। उसके बाद में अगला हम बात करते हैं कि इसकी दूसरी वेटिंग लिस्ट कब आएगी, यानी इसके अभी तक इसमें अगर बात करें तो दूसरी वेटिंग लिस्ट के बारे में अभी तक नहीं बताया गया है, यानी जिन बच्चों को एक बार कॉलेज अलाउट हो चुका है वो अलग बात है, और जिनको एक बार पहली बार में जिनको कॉलेज अलाउट नहीं हुआ है उनको दोबारा है वो काउंसलिंग करवानी, यानी काउंसलिंग फ़ीस तो वही रहेगी आपकी जो भर दी है वो दोबारा आपको पाँच हज़ार रुपये फ़ीस नहीं भरनी होगी, और आपको केवल कॉलेज जो आपने पहले भरी है उसको आप चेंज कर सकते हैं, उनको कॉलेज के स्थान पर कुछ और नई कॉलेज आप उसमें ऐड कर सकते हैं, तो ये आपको चांसेज है वो दिया जाता है, ठीक है। तो वो आपको वेटिंग लिस्ट वही कहलाती है और इसकी अभी तक डेट जारी नहीं हुई है। जैसे इनकी जारी होगी तो मैं आपको अलग से वीडियो बना करके बता दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। अगला दोस्तों क्वेश्चन है, क्या दोबारा पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस देनी होगी? बिल्कुल पाँच हज़ार रुपये की दोबारा फीस आपको जमा करवाने की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। जिनको कॉलेज अलाउट हो चुका उनको बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस जमा करवानी है। अब हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, यानी कि आपको सभी को पता ही है जो आपने कॉलेज पाँच हज़ार रुपये की पहले आपने फ़ीस जमा करवाई थी, कितने दोस्तों पाँच हज़ार रुपये की जो फीस जमा करवाई थी वो पच्चीस जून से लेकर के सत्रह जुलाई के मध्य आपने करवाई थी। कॉलेज फीलिंग का जो टाइम होता है वो आपने आपको पता ही है चार जुलाई से लेकर के बीस जुलाई के मध्य आपने वो कॉलेज फील है वो कर दिया था, और आज हो चुका है सत्ताईस जुलाई, कॉलेज अलाउट हो चुका है, आप सभी को पता है। अब कॉलेज अलाउट होने तीन स्टेप हो चुका, पाँच हज़ार रुपये की फीस, कॉलेज फीलिंग और आपको कॉलेज अलॉटमेंट, ये तीन आपका स्टेप हो चुका है। अभी और भी इसमें कुछ बाकी स्टे, स्टेप हैं, तो उसमें सबसे पहला स्टेप आता है कॉलेज अलॉटमेंट के बाद में बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस के बारे में। दोस्तों कितना आता है दोस्तों बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें आपको क्या करना है, इनकी जो डेट होती है बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस वो आप कब से करवा सकते हैं, वो आप बाईस सात दो हज़ार तेईस यानी कि बाईस जुलाई से लेकर के दो अगस्त तक आप है वो बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस ई मित्र के माध्यम, साइबर कैफ़े के माध्यम वगैरह जो भी आप यूज़ करते हैं उसके माध्यम से आप करवा सकते हैं, ठीक है। और आपको जो रिपोर्टिंग करनी है, यानी आपको दोस्तों रिपोर्टिंग सभी स्टूडेंट के लिए आवश्यक है। अगर रिपोर्टिंग आप समय पर नहीं करते हैं तो आपका एडमिशन रद्द किया जाएगा। और जो आपने सत्ताईस हज़ार रुपये की जो फीस भरी है दोस्तों, सत्ताईस हज़ार रुपये की जो आपको फीस भरी है वो आपको वापस रिफंड नहीं होगी, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो आपको रिपोर्टिंग की जो डेट होती है वो अगर बात करें तो वो आपको रिपोर्टिंग की जो डेट है वो कब तक है, वो आप उनतीस उनतीस जुलाई से लेकर के तीन अगस्त तक है आप इसको है वो कर सकते हैं रिपोर्टिंग जो आपको कॉलेज। और रिपोर्टिंग के लिए सोलह डॉक्यूमेंट आवश्यक है, वो आप जल्दी से जल्दी बना लेना है। और वो सोलह कौन कौन से डॉक्यूमेंट है, यहाँ पर आपको लिंक दिख रही है और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी गई है, ठीक है। तो वहाँ पर आप क्लिक करके आप वो वीडियो देख लेना, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों क्या होता है, कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनको अप्रूव्ड मूवमेंट करवाना है। अप्रूव्ड मूवमेंट मैंने बता ही रखा है क्या होता है, उसमें आपको कॉलेज चेंज करवाना होता है। तो अप्रूव्ड मूवमेंट क्या प्रक्रिया होती है उससे संबंधित मैंने वीडियो बना रखा, वो भी आप देख लेना है, ठीक है।
और इसमें जो अपरूट मूवमेंट जो करवाते हैं वो आप 30 जुलाई से लेकर के 4 अगस्त तक करवा सकते हैं। 30 जुलाई से लेकर के 4 अगस्त तक आप वो करवा सकते हैं, आपको ये ध्यान में रखना है। 30 जुलाई से 4 अगस्त तक आप अप्रूव्ड मूवमेंट करवा सकते हैं। और अप्रूव्ड मूवमेंट जो आप करवाते हैं इसमें जो आपको कॉलेज अलाउट होगा, यानी जो आप पहले मनपसंद आपको कॉलेज नहीं मिली है तो आप कॉलेज चेंज करवाते हैं। कॉलेज चेंज का मतलब होता है अप्रूव्ड मूवमेंट, अप्रूव्ड मूवमेंट का मतलब होता है ऊपर से नीचे, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखना है। और ये अप्रूव्ड मूवमेंट यानी जो आप कॉलेज चेंज करवाते हैं इसका जो रिजल्ट आएगा, यानी आपको जो कॉलेज अलाउट होगा ना, जैसे आज सत्ताईस तारीख को हुआ इसी प्रकार आपको होगा आठ अगस्त को होगा दोस्तों। आठ अगस्त 2023 को आपको अप्रूव्ड मूवमेंट का आपको कॉलेज अलाउट होगी। और यहाँ पर अप्रूव्ड मूवमेंट का होने के बाद में आपको जो रिपोर्टिंग करनी है वो आपको नौ अगस्त तक करनी है दोस्तों। नौ अगस्त से लेकर के 12 अगस्त के मध्य आपको अप्रूव्ड मूवमेंट में आपको क्या करना दोस्तों, आपको रिपोर्टिंग करनी है, आपको ध्यान में रखना। हाल फिलहाल यही आपकी जानकारी रहने वाली है दोस्तों। वीडियो कैसा लगा कमेंट कर देना। अगर किसी भी प्रकार का आपका कोई डाउट वगैरह हो तो डायरेक्ट हमें कमेंट कर देना, हम जल्द से जल्द आपको हैंड टू हैंड आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे। पीटीईटी और बीएसटीसी को संबंधित ये अपना चैनल आप सभी के लिए बहुत बहुत है वो अच्छा कंटेंट वीडियोस वगैरह लाते हैं, जानकारी आपको समय समय पर देते हैं। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं एक और किसी नए नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।